गैंडा, राइनो। गेंडा ज़मीन पर पाए जाने वाले जानवरों में हाथी के बाद सबसे बड़ा स्तनपायी जानवर है। गेंडे की पाँच प्रजातियाँ पाई जाती है, जिसमें से दो अफ्रीकी और तीन दक्षिण एशियाई देशों में मिलती है। लगातार शिकार होने की वजह से यह सभी प्रजातियाँ खतरे की कगार पर है। गेंडे की पाँच प्रजातियों में सफ़ेद गैंडा, काला गैंडा, भारतीय गैंडा, जावा का गैंडा, सुमात्रन गैंडा। भारतीय गैंडा प्रमुख तौर पर असम राज्य के काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है। गेंडे शाकाहारी जानवर है। यह घास और पत्ते, झाड़ियाँ खाकर अपना गुजारा करते हैं। मादा गैंडा गर्भकाल 14 से 18 महीने का होता है। मादा एक बार में एक बच्चे को जन्म देती है। जन्म के समय बच्चे की थूथन पर सींग नहीं होता। गेंडे 40 से 45 साल तक की उम्र तक जी सकते हैं। बच्चे माँ के साथ दो तीन वर्ष तक रहते हैं, फिर वह अपना अलग जीवन व्यतीत करते हैं। एक सींग वाला गैंडा, ग्रेटर वन हॉर्न राइनो। एक सींग वाला गैंडा भारतीय राइनो प्रजाति का सबसे बड़ा गैंडा है। भारत के असम राज्य में स्थित काजीरंगा नेशनल पार्क लगभग 423 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है, जहाँ पर 2400 से अधिक गैंडे मिलते हैं। भारतीय एक सींग वाला गैंडा, जिसका सींग 20 से 60 इंच का होता है, इसकी चमड़ी कवच के समान होती है। इसकी चमड़ी पर बाल कम होते हैं। नर गेंडे का वज़न 2500 से 3200 किलोग्राम का होता है। इसकी ऊंचाई 6 फीट की होती है। मादा का वज़न 1900 किलो तक का होता है। इसकी ऊंचाई 5 फीट के लगभग होती है। अब तक दर्ज किए गए सबसे भारी राइनो 4000 किलो तक का था। जावा के गैंडों की संख्या 2015 में 60 ही रह गई थी। यह इंडोनेशिया में पाया जाता है। सुमात्रा राइनो सबसे छोटा गैंडा है। माना जाता है गैंडे का सींग बालों से बना होता है, जिसमें केराटिन होता है। संरक्षण की दृष्टि से इसके सींग को पहले ही काट दिया जाता है या हटा दिया जाता है, ताकि तस्करों को इसमें कोई दिलचस्पी ना रहे। राइनो के सामने सबसे बड़ी चुनौती तो उसका सींग है, जिसकी मांग चाइना और कुछ अन्य देशों में है। इसका कारण पुरानी पद्धतियों में गेंडे के सींग के प्रयोग से ताकतवर होने की बातें हैं। गेंडे के सींग को लेने के लिए कालाबाजारी होती है। इसे जानवर को बड़ी दर्दनाक मौत दी जाती है और इसका सींग काट लिया जाता है।
अब अंतर्राष्ट्रीय तौर पर राइनो के सींगों का व्यापार इलीगल घोषित किया जा चुका है। राइनो अपनी आबादी में वृद्धि के लिए कई अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय योजनाओं पर निर्भर है।